सीटेट एग्जाम के लिए सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं, जिसको यहां पर पूरी तरह से सोल्व करेंगे। चलिए यहां पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, बात दिग्दर्शी का प्रयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा वायु दिशा, यानी कि जो पवन की दिशा होती है उसको मापने के लिए बात दिग्दर्शी का प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल की निम्नलिखित में से कौन सी परत रेडियो तरंगों के संचरण में मदद करती है? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बाह्य वायुमंडल, यानी कि जो थर्मोस्फीयर होती है ना लेयर, वो क्या करती है एटमॉस्फेयर में रेडियो की तरंगों को संचरण करने में मदद करती है। यहाँ से एग्जाम में हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर समताप मंडल से पूछा जाए, स्ट्रेटोस्फीयर से पूछा जाए, तब आपको बताना है हवाई जहाज उड़ाने के लिए आदर्श स्थितियां यहीं पर पाई जाती हैं। यहाँ पर मौसम की कोई भी घटना घटित नहीं होती है, मौसम वाली कोई घटना नहीं होती है, इसलिए यहाँ पर हवाई जहाज उड़ाए जाते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं मध्य मंडल, जिसको मेसोस्फीयर के नाम से जानते हैं, यहाँ पर उल्का पिंड आने पर जल जाता है। क्या होता है? उल्का पिंड जल जाता है मध्य मंडल में। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर करेक्ट आंसर मैंने आपको बता दिया, बाह्य वायुमंडल थर्मोस्फीयर, जिसको आयन मंडल के नाम से जानते हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहिर्मंडल में क्या होता है? यहाँ पर तमाम प्रकार की गैसें पतली अवस्था में पाई जाती हैं, है ना। चलिए आगे बात करेंगे। पृथ्वी की विभिन्न परतों को क्रम में आंतरिक से बाहरीतम परत तक पहचानिएगा। यहाँ पर आपको अंदर से लेकर के बाहर की ओर परतों को बताना है। चलिए आपको यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पर सबसे ऊपरी जो परत होती है उसको बोलते हैं परपटी। पृथ्वी की ऊपरी परत को परपटी बोलते हैं। उसके बाद मेंटल इसके नीचे परत होती है और मेंटल के नीचे क्रोड परत होती है। क्रोड को दो भागों में बांटा जाता है, आंतरिक क्रोड और बाहरी क्रोड। अब आपको यहाँ पर बताना है आंतरिक क्रोड पहले आएगा या बाहरी क्रोड पहले आएगा। आप लोग कहोगे आंतरिक क्रोड पहले आएगा क्योंकि वो सबसे अंदर होती है, इसलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका होगा आंतरिक क्रोड, फिर उसके बाद बाहरी क्रोड, फिर उसके बाद मेंटल का नंबर आएगा और अंत में परपटी का नंबर आएगा क्योंकि परपटी सबसे ऊपर होती है परत। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन में कहा गया है, क्या कहा गया है? दिए गए आरेख में सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा की स्थिति को ध्यान से देखिए और बताइए यह क्या दर्शाता है। ठीक है, चलिए आपको बताते हैं। ये रहा सूर्य, ये रही पृथ्वी, ये रहा चंद्रमा। तो ये कौन सा यहाँ पर क्या दर्शाता है, यहाँ पर आपको बताना है। सिंपल सरल शब्दों में आपको यहाँ पर बताना चाहूँ, क्या बताना चाहूँ, इसको बोलते हैं लघु ज्वार भाटा। क्या बोलते हैं? लघु ज्वार भाटा बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? जब सूर्य, पृथ्वी, चंद्रमा, ये तीनों ही आपस में क्या करते हैं? एक दूसरे के विपरीत होते हैं। कैसे होते हैं? विपरीत होते हैं और विपरीत बल लगाते हैं। निम्न ज्वार आते हैं। क्या आते हैं? निम्न ज्वार यानी कि लघु ज्वार जिनको बोलते हैं। अगर मैं बात करूं बृहद ज्वार की, बृहद ज्वार भाटा कब आता है? जब जब ये पृथ्वी होगी अपनी पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा, ठीक है ना। अगर चंद्रमा जो है पृथ्वी के निकट होता है, चंद्रमा जो है पृथ्वी के निकट होता है, ये रहा मून, ये रही अर्थ और ये रहा सन, है ना। जब मून पृथ्वी के निकट होता है, बहुत ही निकट होता है, तब उच्च उच्च ज्वार आते हैं यानी कि बृहद ज्वार भाटा आते हैं। जब इनकी स्थिति विपरीत होती है ना, दूर दूर होते हैं, तब ये लघु ज्वार यानी कि निम्न ज्वार भाटे आते हैं। आशा करता हूं आपने इनको यहाँ पर समझ लिया होगा। यहाँ पर आपको एनसीईआरटी में समझा देता हूँ। यहाँ पर लघु ज्वार भाटे कब आते हैं? जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा ये तीनों ही दूर दूर होते हैं, यानी कि ये दूर दूर होते हैं, तब निम्न ज्वार या लघु ज्वार आते हैं। इनकी स्थिति कैसी होती है? विपरीत होती है ना, ये एक दूसरे के विपरीत होते हैं तब लघु ज्वार आते हैं। वहीं मैं बात करूं उच्च ज्वार यानी कि बड़े ज्वार, बृहद ज्वार की, जब ये तीनों एक ही सीध में होते हैं, तीनों जब एक ही सीध में होते हैं तब बृहद ज्वार आते हैं। जैसे पृथ्वी के निकट, निकट कब होता है? चंद्रमा। जब पृथ्वी के निकट चंद्रमा होता है तब बृहद ज्वार आते हैं। चलिए आगे बात करेंगे। जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह मुड़ जाती है और बड़े मोड़ बनाकर बहती है, जो कहलाता है विसर्प। विसर्प क्या कहलाता है? विसर्प। जब नदियां मैदान में प्रवेश करती हैं तो इस आकार में बहने लगती हैं, जिसको विसर्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विसर्प बोलते हैं। आगे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, अधिकांश दुर्गम क्षेत्रों और आपदाओं के समय लोगों को बचाने और भोजन, जल, कपड़े एवं दवाओं को वितरित करने के लिए यातायात का कौन सा साधन बेहद उपयोगी है? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका वायु मार्ग, क्योंकि जो वायु मार्ग होता है ये सभी जगहों पर पहुंच सकता है। जैसे पहाड़ी वाले क्षेत्रों में भी पहुंच सकता है, दुर्गम क्षेत्र में भी पहुंच सकता है, आपदा के समय वाले क्षेत्र में पहुंच सकता है, लोगों की जान भी बचा सकता है, भोजन को उपलब्ध करा सकता है, जल, कपड़े सब कुछ वितरित कर सकता है। कौन? बहुत ही जल्दी कर सकता है। कौन? वायु मार्ग कर सकता है। अगला प्रश्न कहता है, भूगोल की वह शाखा जो विशिष्ट मानव जनसंख्या की संरचना के विषय से संबंधित है वो कहलाती है, वो कहलाती है जनसांख्यिकी। क्या कहलाती है? जनसांख्यिकी। जनसांख्यिकी के अंतर्गत लोगों की संख्या, लिंगानुपात, जनसंख्या संगठन का अध्ययन किया जाता है जनसांख्यिकी के अंतर्गत। आगे यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है अभिकथन और कारण से। अभिकथन कहता है सूर्य गुजरात में अरुणाचल प्रदेश से लगभग दो घंटे बाद अस्त होता है। कारण, अरुणाचल प्रदेश गुजरात की तुलना में उच्च अक्षांश पर स्थित है। यहाँ पर कारण सही है या गलत है, चलिए आपको बताते हैं। पहला कथन करेक्ट है, दूसरा गलत है। क्यों गलत है, क्यों सही है, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर समझ लो।
जो अपना क्या है, जो अपना अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश पड़ता है पूरब में। सूर्य पूरब में जल्दी उदय होता है और पश्चिम में, पश्चिम में लेट में उदय होता है, यानी कि दो घंटे का फर्क है। ये रहा आपका अरुणाचल प्रदेश और ये रहा गुजरात। गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के टाइम में दो घंटे का फर्क है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले सूर्य निकलता है, उसके दो घंटे बाद गुजरात में सूर्य निकलता है। यानी कि डूबेगा कब सूर्य? डूबेगा दोस्तों दो घंटे बाद, है ना। यहाँ पर लगभग दो घंटे बाद अस्त होता है अरुणाचल प्रदेश से गुजरात में। गुजरात में सूर्य दो घंटे बाद अस्त होता है, तो ये बात बिल्कुल सही कही गई है। कारण, कारण ये बिल्कुल नहीं है, कारण बिल्कुल ये नहीं है। कारण यहाँ पर होना चाहिए क्योंकि जो अपनी पृथ्वी होती है, पृथ्वी कैसे घूमती है? पश्चिम से, पश्चिम से पूरब की ओर का चक्कर लगाती है अपनी प्यारी पृथ्वी। इसका यही कारण होता है, ना कि उच्च अक्षांश इसका कारण होता है, इसलिए ये गलत है और पहला वाला करेक्ट है। तो करेक्ट आंसर कौन सा हुआ यहाँ पर? ए सत्य है, आर असत्य है, थर्ड विकल्प करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? ईंधन, प्राकृतिक गैस, सौर ऊर्जा, कोयला। आपको पता होगा गैर पारम यहाँ पर गैर पारंपरिक या परंपरागत पूछा गया है आपसे। आप जानते हो गैर परंपरागत के अंतर्गत नवीकरण स्रोत को शामिल किया गया है। ऐसे स्रोत जो कभी समाप्त नहीं होते हैं, जिनको पुनः उत्पन्न किया जा सकता है या पुनः प्राप्त किया जा सकता है, उनको नवीकरण या गैर परंपरागत स्रोत बोलते हैं। यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा को पुनः उत्पन्न कर सकते हैं, पुनः प्राप्त कर सकते हैं, ये जल्दी समाप्त नहीं होती है। ईंधन एक बार जलाने के बाद खत्म हो जाएगी, प्राकृतिक गैस भी खत्म हो जाएगी, कोयला भी राख बन जाएगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका होगा सौर ऊर्जा, सोलर एनर्जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर है क्वेश्चन चालीस, विशेष रूप से निर्मित टैंकों और तालाबों में मछली का प्रजनन कहलाता है। कई बार मैंने आपको बताया पीसी कल्चर कहलाता है। यहाँ पर सारी की सारी चीजें आप समझ लो। सेरीकल्चर की अगर मैं बात करूं, रेशम के कीटों का जो व्यापारिक तौर पर पालन किया जाता है वो कहलाता है सेरीकल्चर। वीटीकल्चर क्या होता है? अंगूर की खेती, द्राक्षा कृषि जिसको बोलते हैं, अंगूर की खेती को क्या बोलते हैं? वीटीकल्चर बोलते हैं। हार्टिकल्चर में क्या होता है? फल फूल सब्जी, फल हो गया, फूल हो गया, सब्जी हो गई, यानी कि बागाती वाली कृषि को क्या बोलते हैं? हार्टिकल्चर बोलते हैं। पीसी कल्चर किसको बोलते हैं? मछलियों के पालन को पीसी कल्चर बोलते हैं, जो कि विशेष रूप से किसी भी प्रकार के तालाब या जो मानव के द्वारा निर्मित टैंक होते हैं उसमें इनका प्रजनन या पालन किया जाता है ना। ये सारी चीजें आपके एग्जाम में पाँच से छह बार पूछी गई हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है। करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा पीसी कल्चर। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर है क्वेश्चन इकतालीस, स्थल का एक सकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है उसको बोलते हैं स्थल संधि। बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जो क्या करता है, जो जैसे ये कोई स्थल है, क्या है ये स्थल है, यानी कि जमीन का टुकड़ा है, और ये दूसरा कोई जमीन का टुकड़ा है, इसको जो जमीन का टुकड़ा ही जोड़ेगा उसको बोलते हैं स्थल संधि। वहीं अगर मैं बात करूं जल, जल, जल को अगर जल वाला टुकड़ा जोड़ता है, जैसे ये रहा भारत, क्या रहा, ये रहा भारत, और ये रही श्रीलंका। श्रीलंका को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो पाक जल संधि जोड़ती है, वो होती है जल संधि, ठीक है ना। करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा स्थल संधि। आगे यहाँ पर बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप आकार में सबसे छोटा है? तो ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है, ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है। ऑस्ट्रेलिया को द्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जानते हैं, द्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जानते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर है तैंतालीस नंबर का क्वेश्चन, उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान में शामिल है। क्या क्या शामिल है? साइकोलॉजी तो मनोविज्ञान इसमें शामिल नहीं किया गया है, ना ही समाजशास्त्र यानी कि ना ही सोशियोलॉजी को शामिल किया गया है, हिस्ट्री को भी शामिल किया गया है, ज्योग्राफी को भी, राजनीतिक विज्ञान को भी, अर्थशास्त्र को भी। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड विकल्प हो जाएगा। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर है चौवालीस नंबर का क्वेश्चन, आगमनात्मक अधिगम निम्नलिखित में से किस विधा का विरोधाभासी है? विरोधाभासी यानी कि विपरीत वाला आपको बताना है, जो कि आगमनात्मक के विपरीत होना चाहिए, वो आपको यहाँ पर बताना है। व्याख्यानात्मक शिक्षण, संरचनात्मक प्रशिक्षण, अनुकरण, निपुणात्मक अधिगम। व्याख्या, जो व्याख्या देना होता है ना, रटाना होता है, ये कैसा होता है? ये निगेटिव होता है व्याख्या देना, है ना, ये गलत हो जाएगा। क्या होगा? गलत हो जाएगा। यहाँ पर ये विरोधाभासी है, गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, है ना। विरोधाभासी ही आपको बताना है, इसलिए आपका पहला ही करेक्ट माना जाएगा, है ना। और ये विरोधाभासी नहीं है, ये इसके सपोर्ट करते हैं, यानी कि आगमनात्मक के ये, ये सम्मिलित हैं उसमें, परंतु व्याख्यात्मक आगमनात्मक का ये विरोधाभासी होता है ना। करेक्ट आंसर पहला ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर कहता है अनुभवजन्य साक्ष्य क्या है? जो अनुभव से प्राप्त जो आंकड़े या साक्ष्य होते हैं उनको बोलते हैं अनुभवजन्य साक्ष्य। पहला यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंद्रियों के माध्यम से वास्तविक दुनिया में एकत्रित आंकड़े ही अनुभवजन्य साक्ष्य कहलाते हैं। आगे भौतिक विशेषताओं के मॉडल प्रतिकृतियां शिक्षण के लिए सबसे उपयुक्त हैं, तो ये भूगोल यानी कि ज्योग्राफी में सबसे इंपॉर्टेंट मानी जाती हैं भौतिक विशेषताओं के तौर पर। चलिए आगे यहाँ पर बात करेंगे। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, स्थानीय समाचार पत्र से मौसम की जानकारी का संग्रह किस प्रकार का स्रोत है? एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है प्राथमिक स्रोत और द्वितीयक स्रोत। यहाँ पर आपको क्लियर करना चाहूंगा आखिर प्राथमिक क्या होता है और द्वितीयक क्या होता है, तृतीयक क्या होता है। सबसे पहले आप समझ लो, क्योंकि हर बार एग्जाम में प्राथमिक या द्वितीयक स्रोत से एक या दो क्वेश्चन अवश्य ही पूछा जाएगा।
है ना। स्थानीय समाचार पत्र से मौसम की जानकारी का संग्रह, यानी कि यहाँ पर संग्रह किया गया है। किसी भी जानकारी का संग्रह हमेशा ही द्वितीयक में आता है। अगर आप लोग डायरेक्ट, अगर प्रत्यक्ष की बात मैं करूं, प्रत्यक्ष कोई चीज घटित हो रही है या आप आत्मकथा लिख रहे हो, डायरी लिख रहे हो खुद की, तो वो प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत सम्मिलित की गई है। वहीं किसी व्यक्ति दूसरे की डायरी को अगर आप क्या करते हो, संग्रह करते हो, उसमें कुछ छेड़छाड़ करते हो, यानी कि उसमें कुछ एडिट करते हो, संपादित करते हो, तो वो आपकी आती है द्वितीयक स्रोत में, है ना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा, द्वितीयक स्रोत, क्योंकि इसका संग्रह किया गया है। अगर डायरेक्ट उस जानकारी को साझा किया जाता तो वो प्राथमिक में आ जाती, इसलिए यहाँ पर द्वितीयक इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। प्राथमिक क्या होता है, जो प्रत्यक्ष तौर पर जो ब्यौरे होते हैं, है ना, उनको बोलते हैं प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष यानी कि प्राथमिक स्रोत बोलते हैं। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, सीखने की अक्षमता वाले शिक्षार्थी किस प्रकार की कक्षा में अन्य छात्रों के साथ सीखते हैं? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा समावेशी, इंक्लूसिव, है ना। तो जो समावेशी कक्षा होती है इसमें सभी बच्चों को समान माना जाता है, चाहे बच्चा अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे किसी भी जाति से संबंधित हो। तो बच्चे कैसे होते हैं, समावेशी होते हैं, समान दृष्टि से अध्यापक सभी बच्चों को यहाँ पर पढ़ाता है, चाहे बच्चा कैसा हो, अक्षमता वाला हो चाहे क्षमता वाला हो, है ना। करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा समावेशी शिक्षा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, आगे यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, यहाँ पर है निम्नलिखित सिद्धांत किसने दिया? निम्नलिखित का सिद्धांत किसने दिया, यहाँ पर आपको बताना है। सभी बच्चे के विकास के समान अनुक्रम से गुजरते हैं लेकिन विभिन्न दरों से, इसलिए शिक्षक को पूरी तरह से कक्षा के लिए नहीं बल्कि व्यक्तिगत बच्चों और छोटे समूहों के लिए गतिविधियों की योजना बनानी चाहिए। यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा पियाजे, जीन पियाजे ने ये कहा था, है ना। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, कक्षा में सहकारी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक शिक्षक को चाहिए छात्रों को बहस और चर्चाओं में लगाए, उन्हें व्यक्तिगत परियोजनाएं दे, काम के लिए कक्षा को छोटे समूह में विभाजित करे, परियोजनाओं को करने के लिए उन्हें विभिन्न स्रोत प्रदान करे। यहाँ पर करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा? यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा परियोजनाओं को करने के लिए उन्हें विभिन्न स्रोत प्रदान करे, है ना। करेक्ट आंसर यही वाला आपका हो जाएगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, एक आत्मनिर्देशित आत्म अनुशासित सोच जो एक उचित तरीके से गुणवत्ता के उच्चतम स्तर पर तर्क करने का प्रयास करती है उसे कहते हैं आलोचनात्मक सोच कहते हैं। क्या कहते हैं? आलोचनात्मक सोच यानी कि क्रिटिकल थिंकिंग कहते हैं, जो कि आत्मनिर्देशित होती है, आत्म अनुशासित सोच ही आलोचनात्मक सोच कहलाती है।
आगे बात करेंगे, यहाँ पर क्वेश्चन है, अजंता की गुफाओं में जो इस्तेमाल किए गए रंग निम्नलिखित में से किस सामग्री से बनाए जाते थे या किस सामग्री से प्राप्त किए जाते थे? तो ये किए जाते थे, किससे प्राप्त किए जाते थे? ये पौधों और खनिजों से, प्लांट्स एंड मिनरल्स से प्राप्त किए जाते थे। पौधों से रंग बनाए जाते थे, खनिजों से रंग बनाए जाते थे, ना कि पशुओं के अंगों से बनाए जाते थे। यहाँ पर थर्ड वाला करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। यहाँ पर अगला प्रश्न है, सबसे पुरानी पांडुलिपियां किस पर लिखी गई थीं? तो मैंने आपको हमेशा ही बताया है ताड़ पत्रों पर, है ना, पाम लीव्स पर लिखी जाती थी सबसे पुरानी पांडुलिपियां, है ना। ताड़ पत्र, भुर्ज नामक पेड़ की छाल, मैंने आपको कई बार बताया है, भुर्ज नामक पेड़ की छाल पर ये पांडुलिपियां जो कि हस्तलिपि होती थी इनको लिखा जाता था प्राचीन काल में। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, मानव इतिहास में निम्नलिखित में से कौन सी अवधि काल सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी जो अवधि बताई गई है वो बताएगी पूरा पाषाण काल में, है ना। और पूरा पाषाण काल में ही 99% मानव की जो घटनाएं घटित हुई हैं, मानव की जो घटनाएं घटित हुई हैं वो किस काल में हुई हैं? पूरा पाषाण काल में ही घटित हुई हैं। यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। आगे क्वेश्चन क्या है, दिए गए कथनों ए और बी को पढ़िएगा और राइट आंसर का जवाब दीजिएगा। मेहरगढ़ पाकिस्तान के बोलन दर्रे के पास एक उपजाऊ मैदान में स्थित है, बिल्कुल करेक्ट। यहाँ खेती और पशुपालन के साक्ष्य पाए गए, क्योंकि मैदान एकदम उपजाऊ है तो यहाँ पर खेती और पशु तो होंगे ही, अवश्य ही होंगे। ऐसे साक्ष्य प्राप्त हुए हैं पाकिस्तान के मेहरगढ़ से। दोनों यहाँ पर करेक्ट आपके दिए गए हैं। Both A and B are true, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बताया गया है, भारत के भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक राज्य में हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं? तो ये मिले हैं कहाँ पर? ये मिले हैं गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में मिले हैं। गुजरात में अधिक संख्या में स्थान मिले हैं हड़प्पा के। एक जो लोथल जो है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, लोथल जो कि समुद्र के किनारे स्थित है ना, भोगवा नदी के तट पे स्थित है, यही इसी को क्या बोलते हैं? बंदरगाह के नाम से भी जानते हैं, बंदरगाह। हड़प्पा का बंदरगाह किसको बोलते हैं? लोथल को बोलते हैं, ठीक है ना। और मैं बात करूं अगर रोपड़ की, रोपड़ स्थल अगर आपसे पूछा जाए रोपड़ कहाँ पर है, तो पंजाब में रोपड़ है। पंजाब में कौन सा स्थल है हड़प्पा का? रोपड़ है। हरियाणा में कौन सा है? वनावली। कौन सा है? वनावली एक स्थल है हड़प्पा कालीन, जो कि हरियाणा में पड़ता है। और बनावली से ही हल्के प्रतिरूप मिले हैं, यानी कि हल्के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? वनावली से मिले हैं, है ना, वनावली से मिले हैं, ठीक है ना। राखीगढ़ी भी हरियाणा में ही पड़ता है, राखीगढ़ी जो कि हड़प्पा का ही स्थल है, राखीगढ़ी, ठीक है ना।
चलिए अब आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर मैंने बता ही दिया, गुजरात यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, ऋग्वेद मूल रूप से निम्नलिखित में से किस भाषा में रची गई थी? तो ये किस भाषा में? संस्कृत भाषा में रची गई थी ऋग्वेद, ऋग्वेद है ना। आगे बात करेंगे, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध महाजनपद के पहले शासक थे। पहले शासक थे बिंबिसार। कौन थे? पहले शासक थे बिंबिसार थे। आगे आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में से नहीं है? यहाँ पर तीन रत्न दिए गए हैं, एक रत्न गलत है, उसी को आपको यहाँ पर बता देना है, ठीक है ना। बुद्ध, धम्म, अहिंसा, संघ। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? बौद्ध धर्म से आपसे पूछा गया है, तो अहिंसा यहाँ पर ऐसा बौद्ध धर्म में नहीं बताया गया है। अहिंसा जो बताएगी कि छोटे जीवों को नहीं मारना चाहिए, है ना, छोटे छोटे जीवों को नहीं मारना चाहिए, यह ये बताया गया है जैन धर्म में। किसमें बताया गया है? जैन धर्म में अहिंसा के बारे में बताया गया, बौद्ध धर्म में नहीं बताया गया है, इसलिए करेक्ट आंसर आपका अहिंसा हो जाएगा, अहिंसा हो जाएगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है? राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करता है। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के मतदाता, संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के मतदाता, लोकसभा सदस्य या विधानसभा के सदस्य विधायक। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा विधानसभा के सदस्य विधायक ही राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करते हैं। आगे आगे यहाँ पर है क्वेश्चन बासठ, भारत द्वारा निम्नलिखित में से किस शासन प्रणाली को अपनाया गया है? यहाँ पर किस शासन प्रणाली को अपनाया गया है? संसदीय और संघीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है। अगला प्रश्न यहाँ पर कहता है, अनुसूचित जातियों के लिए कितने संसदीय निर्वाचन क्षेत्र आरक्षित हैं? करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा चौरासी। चौरासी किन जातियों के लिए किए गए हैं? अनुसूचित जातियों के लिए। अगर आपसे पूछ लेता अनुसूचित, क्या पूछ लेता? अनुसूचित जनजातियों के लिए, जनजातियों के लिए अगर आपसे पूछ लेता तब आपको बताना यहाँ पर पड़ता सैंतालीस। अनुसूचित जनजातियों के लिए सैंतालीस हैं और अनुसूचित जातियों के लिए चौरासी हैं। यहाँ पर आपसे पूछा क्या है? अनुसूचित जातियों से पूछा है, इसलिए चौरासी होता। अनुसूचित जनजातियों से पूछता तब आपका सैंतालीस होता, इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पर चौरासी हो जाएगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है आपका, भारत में अस्पृश्यता प्रथा के कारण निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जाता है? तो समानता के अधिकार का उल्लंघन किया जाता है। समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में आता है? ये अनुच्छेद चौदह में आता है। स्वतंत्रता का जो अधिकार है ना, ये किस अनुच्छेद में आता है? ये भी एग्जाम में आपके पूछा जाता है। तो जो स्वतंत्रता का अधिकार है ये अनुच्छेद 21 में आता है। किस में आता है? 21 में आता है। जीवन जीने का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शिक्षण का अधिकार, है ना, ये सभी सभी चीजें आपकी किस में आती हैं? ये 21 में आती है ना।
और मैं बात करूं शोषण के विरुद्ध अधिकार, बहुत इंपॉर्टेंट है। शोषण के विरुद्ध का अधिकार है, ये 23 और 24 के बीच में आता है ना, 23 और 24 के बीच में आता है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में आता है, ठीक है। इतना आपने समझ लिया होगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर पहला वाला हो जाएगा। आगे यहाँ पर बात करेंगे, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? कौन सा नहीं है? तो संपत्ति का अधिकार नहीं है, है ना। और शिक्षा का अधिकार जो कि अनुच्छेद 21 ए के अंतर्गत आता है, शिक्षा का अधिकार, शोषण के विरुद्ध का अधिकार मैंने अभी आपको बताया जो कि 23 और 24 के बीच में आता है, 23 और 24 के बीच में आता है। धर्म की आज़ादी का अधिकार भी सभी को है, है ना, सभी को है ये धर्म की आज़ादी का अधिकार भी, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा संपत्ति का अधिकार। आगे क्वेश्चन क्या है, अस्पृश्यता के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। अस्पृश्यता ये करती है जाति, अस्पृश्यता जाति के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। आगे क्वेश्चन क्या है, मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? मुख्यमंत्री को राज्यपाल नियुक्त करता है, है ना। आगे भी पूछ लिया गया कि राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है, तो राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति नियुक्त करता है राज्यपाल को। और आगे पूछ लिया गया है प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है? प्रधानमंत्री का चुनाव सांसद के सदस्य यानी कि सांसद करते हैं इसका चुनाव। यहाँ पर आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किसको भारत का पहला नागरिक कहा जाता है? तो राष्ट्रपति को भारत का पहला नागरिक कहा जाता है। आगे वही रिपीटेड क्वेश्चन पूछ लिया गया कि भारत में राज्य का पहला नागरिक, भारत का नागरिक किसको कहते हैं? राष्ट्रपति को। वहीं राज्य का नागरिक आपसे पूछा जाए तो राज्यपाल को बता देना। जैसे केंद्र सरकार में राष्ट्रपति होता है वैसे ही राज्य सरकार में राज्यपाल की भूमिका होती है। आगे आगे यहाँ पर क्वेश्चन है वर्तमान लोकसभा यानी कि ये क्वेश्चन पेपर आपके वर्ष 2018 का है, उसके अनुसार यहाँ पर बताना, इसको आप यहाँ पर स्किप कर देना क्योंकि 2014 का पूछा गया है। वर्तमान भारत का राष्ट्रपति कौन है? यहाँ पर कोई भी नहीं है, ये भी गलत है। वर्तमान में कौन है? श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, जो कि भारत की अभी वर्तमान में कौन है? राष्ट्रपति हैं। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया? नहीं वाला आपको बताना है। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का भी किया गया है, सरकार के ढांचे का भी, नागरिकों के अधिकार का भी, परंतु राजनीतिक दलों का यहाँ पर उल्लेख नहीं किया गया है। आपको नहीं वाला बताना, इसलिए करेक्ट आंसर थर्ड विकल्प यहाँ पर हो जाएगा। आगे, राज्यसभा में सदस्यों को कौन नामांकित करता है? राज्यसभा में सदस्यों को नामांकित करता है राष्ट्रपति। कौन? The president. आगे आगे क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? आगे यहाँ पर क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष था?
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष थे, है ना, अध्यक्ष थे डॉक्टर कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से भारत का एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी। आगे क्वेश्चन क्या है, भारत का संविधान कब अपनाया गया? अपनाया गया था 26 नवंबर दो, यहाँ पर कितना 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। लागू कब किया गया था? 1950 को लागू किया गया था। अपनाया कब गया था? अपनाया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। आपसे अपनाया गया ही पूछा गया है, इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। आगे यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसने भारत की रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर सरदार पटेल। उन्होंने भारत में जितने भी रजवाड़े थे, देसी रजवाड़े, उनको विलय कर दिया था। किसने? सरदार पटेल ने, ठीक है ना। और बारदोली सत्याग्रह में इनको सरदार की उपाधि भी प्रदान करी गई थी। आगे क्वेश्चन क्या है, संविधान की समवर्ती सूची के मामलों में कार्य कौन करता है? केंद्र सरकार और राज्य सरकारें दोनों मिलकर के समवर्ती सूची के मामलों का कार्य करती हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? मसौदा समिति अगर आपसे पूछी जाए तो आपको अंबेडकर साहब का नाम यहाँ पर ले लेना है, यानी कि मसौदा समिति का जो अध्यक्ष थे अंबेडकर जी थे यहाँ पर, है ना। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे। और संघीय, संघीय के कौन थे? संघीय, संघीय संविधान सभा के अध्यक्ष, ठीक है, संघ समिति के, संघ समिति के कौन थे? पंडित चाचा नेहरू थे, ठीक है ना। करेक्ट आंसर यहाँ पर अंबेडकर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन क्या है, बयासी नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, 18वीं सदी में किसके नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया था? व्यक्ति का नाम है मुर्शिद कुली खां। मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया था। आगे बात करेंगे यहाँ पर तिरासी नंबर के क्वेश्चन के, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने फैसला किया कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद किसी वंशज को शासक के रूप में पहचाना नहीं जाएगा? यहाँ पर ये बात कही थी लॉर्ड किसने? कैनिंग ने कही थी। लॉर्ड कैनिंग ने ये बात कही थी, ठीक है ना, लॉर्ड कैनिंग ने ये बात कही थी। चलिए आगे बात करेंगे। आगे यहाँ पर क्या है, किस गवर्नर जनरल ने घोषित किया कि अवध पर गलत तरीके से शासन किया जा रहा था और उचित प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए ब्रिटिश शासन की आवश्यकता थी? ये कहा था किसने? डलहौजी ने, जिसने कि 1800 कब अठारह सौ छप्पन के टाइम में अवध का विलय कर दिया था डलहौजी ने। आगे क्वेश्चन क्या है? आगे है कानपुर के। कानपुर के किस शासक ने खुद को पेशवा कहा था? तो नाना साहेब ने खुद को पेशवा कहा था, जो कि बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। दत्तक पुत्र थे कौन? दत्तक पुत्र थे नाना साहब थे। किसके दत्तक पुत्र थे? बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे, ठीक है ना। नाना साहब इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न यहाँ पर कहता है, कारखाने के विषय में पढ़ाने के लिए सबसे उपयोगी विधि होगी कहानी सुनाना, किसी विशेषज्ञ विशेषज्ञ को निमंत्रित करना, किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित करना। यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित करना, उससे कारखाने विषय के बारे में बच्चे अधिक जान पाएंगे। करेक्ट आंसर यही यहाँ पर हो जाएगा। एडुसेट से क्या अभिप्राय है? एडुसेट जो कि एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह है। क्या है? भारत का एक मानव निर्मित उपग्रह है। आगे क्वेश्चन क्या है यहाँ पर? पंचवाड़ी और बीजक निम्नलिखित में से किस महान हस्ती के छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है? करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा कबीरदास। कबीरदास ने बीजक जैसे ग्रंथ, पंचवाड़ी जैसे ग्रंथों की रचना करी है, है ना। ये महान हस्ती के अंतर्गत आते हैं। इन्होंने साखी, शब्द, रमैनी विभिन्न प्रकार के ग्रंथों की रचना करी है, जो कि इनकी जो भाषा थी वो सदुकड़ी यानी कि खिचड़ी जिसको बोलते हैं, एकदम सम्मिलित रूप से बोली जाती थी। आगे क्वेश्चन क्या है? एलोरा की गुफा का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है, यह जो रचना थी ये कब की थी? ये रचना थी राष्ट्रकूट काल की। कब की? राष्ट्रकूट काल की रचना थी। आगे क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? अंतिम क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा संगठन उपनिषद में आस्था रखता था? ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज उपनिषद में आस्था रखता था। अगर पूछ लिया जाए सत्य शोधक की स्थापना किसने की थी, आप क्या कहोगे? आप कहोगे ज्योतिबा राव फूले ने की थी। कब की थी? अठारह सौ तिहत्तर में की थी ज्योतिबा राव फूले ने। ठीक है, वीडियो आप लोगों के लिए यहीं तक है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।